जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with Dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफ़र को शुरू करते हैं।
पार्टी ने दशकों तक आपको गुमराह किया, फिर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने गुमराह किया, जितने दल आए दीगर दल आए गुमराह करते रहे। मित्रों, सिर्फ दो बातें कह करके जाना चाहता हूं। सभी भाइयों ने बिरयानी खाई होगी, बिरयानी खाई है ना सब लोगों ने? भाई सभी भाई खाए है ना बिरयानी? बिरयानी खाए कि सब लोग नहीं खाए? हाथ उठाओ तो ना। अच्छा, आज नहीं खाए, पहले तो खाए होंगे। बिरयानी में बगैर तेज पत्ते के बिरयानी नहीं बन सकती, और जब तक बिरयानी पकेगी नहीं, तेज पत्ते को धो के संभाल के रखते कि नहीं रखते? बताओ भैया जरा, तो बोलो ना पीछे वाले। भाई मसाले वाली दुकान में गए, बिरयानी का मसाला लिया, दालचीनी ली, काली मिर्ची ली, इलायची ली और तेज पत्ता जरूर लिया कि लिया कि नहीं लिया? अब बिरयानी पक गई, पक गई तो क्या होगा? काली मिर्च हम खा जाएंगे, इलायची हम खा जाएंगे, दालचीनी भी हम चूस लेंगे, और जो मसाले सब खा लेंगे, तेज पत्ते को क्या करेंगे? फेंक देंगे। और ऐसी जगह फेंकेंगे कि बिल्कुल कूड़े में चला जाए, दिखाई नहीं लगे। तो वही हाल इन राजनीतिक दलों ने आपका किया है, आपका किया है। मैं कहना चाहता हूं आपका किया है। मेरे मुस्लिम समाज के, अल्पसंख्यक समाज के भाइयों, पसमांदा समाज के भाइयों, आपके साथ आजादी के बाद से आज तक मुल्क में यही होता आया है। आपको तेज पत्ता बनाया गया केवल टेस्ट लेने के लिए, स्वाद लेने के लिए, वोट लेकर के आपको छोड़ देने का काम किया गया।
भारत के सियासी बाजार में एक और नया जिहाद आया है जिसका नाम है ज़मीन जिहाद। और vishwa hindu parishad की तरफ से कहा गया है कि ज़मीन जिहाद एक बड़ी साजिश का हिस्सा है।
दोस्तों, haryana के मानेसर में vhp की तरफ से ऑर्गेनाइज त्रिशूल दीक्षा के प्रोग्राम में 100 से ज्यादा लोगों की मौजूदगी में vishwa hindu parishad के joint general secretary surendra jain ने कहा है कि 12-13 साल पहले सिर्फ 3 मुसलमान परिवार भोरा कला गांव में आए थे और उस जगह पर नमाज पढ़ने की इजाजत मांगी थी जहां बकरियां घास चरती थीं। तब एक आपसी सहमति बनी थी कि वहां ना तो कोई मौलवी रखा जाएगा और ना ही बाहर से कोई आकर रहेगा। लेकिन धीरे-धीरे बाहरी लोगों का आना जाना शुरू हो गया। उन्होंने ईंटें जोड़ी और मस्जिद बनाने का काम शुरू कर दिया। कोई आपके घर में घुसकर मस्जिद बनाएगा तो क्या आप स्वीकार करोगे? जो भोरा कला में हुआ है वो कल गुरुग्राम, मानेसर, haryana और देश के किसी भी कोने में हो सकता है। वो पूरे देश का धर्म बदलना चाहते हैं। मैं भोरा कला के लोगों को बधाई देता हूं कि उन्होंने उनको सबक सिखा दिया। तो दोस्तों, आपको याद दिला दूं कि गुरुग्राम के भोरा कला गांव में हाल ही में मस्जिद में नमाज पढ़ रहे लोगों के साथ मारपीट का मामला सामने आया था। अब इस मामले में vishwa hindu parishad यानी vhp ने संजीदा इल्जाम लगाते हुए मौलवियों को वार्निंग दी है। अखबार इंडियन एक्सप्रेस की खबर के मुताबिक संडे को vishwa hindu parishad के joint general secretary surendra jain ने कहा है कि मस्जिद में झगड़े का मुद्दा ZAMEEN JIHAD है, जो कि एक बड़ी साजिश का हिस्सा है। surendra jain यही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि मैं मौलवियों से कहना चाहता हूं कि अपना सामान बांध लो, वरना मानेसर के लोग तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। ये हिंदू राष्ट्र था, है और रहेगा। वहीं दूसरी तरफ गांव के सरपंच के मुताबिक लोकल लोगों को मस्जिद से कोई दिक्कत नहीं है, ये मसला बाहरी लोगों का करवाया हुआ है। तो आपको बता दूं कि संडे को हुए vhp के इस प्रोग्राम से 3 महीना पहले मानेसर में एक मंदिर में बजरंग दल और vhp ने एक पंचायत ऑर्गेनाइज करी थी और मुसलमान दुकानदारों और ठेले वालों के इकोनॉमिक बायकॉट की अपील करी थी। तो दोस्तों, इस तरह के नफरती सियासी तमाशे के चलते भारत को इन्वेस्टमेंट के लिए बेहद खतरनाक जगह बताया जा रहा है और इस हिंदू मुसलमान वाले कम्युनल जहरीले खेल के चलते तमाम इन्वेस्टर्स अपना पैसा भारत से बाहर निकाल रहे हैं। तो आपको बता दूं कि फॉरेन इन्वेस्टर्स ने इस अक्टूबर के पहले 2 कारोबारी हफ्तों में तकरीबन 7,500 करोड़ रुपए के शेयर बेच दिए हैं। दुनिया की तमाम जानकारों ने इसे भारत के लिए काफी बड़ा झटका बताया है। कुल मिलाकर कहा जाए तो सरकार की कोशिशों के बाद भी फॉरेन इन्वेस्टर्स काफी फिक्रमंद हैं। दरअसल भारतीय रिजर्व बैंक के तमाम कोशिशों के बावजूद भी महंगाई काबू में नहीं आ रही है। ब्याज दरों में लगातार बढ़ोतरी से भी कारोबारियों को काफी मुश्किलें आ रही हैं और आईएमएफ समेत कई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के भारत की जीडीपी ग्रोथ एस्टिमेशन में कमी करने से भी फॉरेन इन्वेस्टर्स फिक्रमंद हैं।
वहीं दूसरी तरफ अमेरिकी फेडरल रिजर्व के ब्याज दरों में बढ़ोतरी करने से इन्वेस्टर्स भारत से पैसा निकालकर वहां इन्वेस्टमेंट करना ज्यादा सेफ और फायदेमंद समझ रहे हैं। कुल मिलाकर इस साल यानी 2022 में फॉरेन इन्वेस्टर्स भारतीय शेयर बाजारों से 1.76 लाख करोड़ रुपए बाहर निकाल चुके हैं। लेकिन मुल्क में हिंदू मुसलमान वाला जहरीला तमाशा कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है। जबकि आईएमएफ ने भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ रेट को साल 2022 और 23 के लिए 7.4% से घटाकर 6.8% कर दिया है। आईएमएफ ने दूसरी बार भारत को लेकर अपने एस्टिमेशन में कटौती करी है। आईएमएफ ने कहा है कि सबसे बुरा दौर आना अभी बाकी है। खैर दोस्तों, सियासी तमाशा ये है कि जहां एक तरफ ZAMEEN JIHAD की साजिश की नौटंकी करके मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के bjp सरकार के डेप्यूटी सीएम brijesh pathak ने bjp को मुसलमानों का असली हमदर्द या वेल विशर बताया है और कहा है कि सेक्युलर पार्टियों ने मुसलमान कम्युनिटी का इस्तेमाल सिर्फ वोट बैंक के तौर पर किया है। brijesh pathak के मुताबिक आजादी के बाद से आज तक भारत में मुसलमानों का इस्तेमाल बिरयानी में तेज पत्ते की तरह होता आया है। जिस तरह से बिरयानी बनने के बाद खाते वक्त तेज पत्ता निकालकर फेंक दिया जाता है, उसी तरह वोट लेने के बाद मुसलमानों को भी छोड़ दिया जाता है। दरअसल brijesh pathak संडे को bjp माइनॉरिटी मोर्चा की तरफ से ऑर्गेनाइज करी गई पसमांदा मुसलमानों की बैठक के दौरान बोल रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि खुद को सेक्युलर कहने वाली पार्टियों ने मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक के तौर पर इस्तेमाल किया। ये पार्टियां मुसलमानों के वोट लेकर सत्ता में आती हैं, लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी को कभी भी उनके हक नहीं मिलते हैं और यही वजह है कि मुसलमान आज इतने पिछड़े हुए हैं। उत्तर प्रदेश के डेप्यूटी सीएम का कहना है कि bjp ही मुसलमानों की असली वेल विशर है, यानी शुभचिंतक है, और वो मुस्लिम कम्युनिटी को मेन स्ट्रीम में लाने के लिए असली कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए bjp सरकार कई स्कीम्स चला रही है जिससे मुसलमान कम्युनिटी को फायदा हो रहा है। bjp और rss कब तक असलियत से जनता को गुमराह करके भारत को कमजोर करने का काम करते रहेंगे, ये बात राहुल गांधी ने कही है। दरअसल दुनिया भर में भूख और माल न्यूट्रिशन यानी कुपोषण की हालत को दिखाने वाले ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट में भारत को 121 मुल्कों में से 107th स्थान मिला है। modi सरकार ने इस रिपोर्ट पर संडे को कड़ा रिएक्शन देते हुए बयान जारी किया है। modi सरकार ने इसे भारत की इमेज खराब करने वाला बताते हुए इस इंडेक्स को भूख नापने का गलत तरीका बताया है। इस रिपोर्ट में 2.91 के स्कोर के साथ भारत में भूख के हालात को बेहद संजीदा करार दिया गया है। इसमें भारत की पोजीशन पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल और बांग्लादेश से भी बदतर है। एशिया में 109 पायदान के साथ भारत सिर्फ अफगानिस्तान से आगे है। 2021 में भारत 116 देशों में से नंबर पर और 2020 में नाइन्टी फोर्थ पायदान पर था। खैर, राहुल गांधी ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स यानी जीएचआई में भारत की रैंकिंग गिरने के बाद bjp और rss पर निशाना साधा है। सोशल मीडिया साइट ट्विटर पर किए गए ट्वीट में उन्होंने सवालिया लहजे में पूछा है, rss और bjp कब तक असलियत से जनता को गुमराह करके भारत को कमजोर करने का काम करेगी। राहुल गांधी के मुताबिक भूख और माल न्यूट्रिशन में भारत 121 मुल्कों में 107th पायदान पर है। अब प्रधानमंत्री और उनके मंत्री कहेंगे भारत में भूखमरी नहीं बढ़ रही है, बल्कि दूसरे देश में लोगों को भूख ही नहीं लग रही है। खैर दोस्तों, जहां भारत का एक खास सियासी दल अपने ही लोगों को आपस में लड़ाने में लगा हुआ है, उस दौरान पड़ोसी चीन के बीजिंग के the great hall of people में गलवान में भारत और चीन की सेनाओं के बीच हुई खूनी झड़प का वीडियो वहां मौजूद डेलीगेट्स को दिखाया गया। इन झड़पों का हिस्सा रही चीन की सेना के एक कमांडर भी इस दौरान मौजूद थे। दरअसल चीन के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने कहा है कि उनकी अगुवाई वाली चीनी सेना ट्रेनिंग और जंग की तैयारी पर पहले से कहीं ज्यादा जोर देगी। इस तैयारी का मकसद जंग लड़ने और उसे जीतने की कैपेबिलिटी को आगे बढ़ाना है, ताकि स्ट्रैटेजिक डिटरेंस का एक मजबूत सिस्टम बनाया जा सके। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि चीनी प्रेसिडेंट ने संडे को पांच सालों में एक बार होने वाली चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की कांग्रेस में अपनी वर्क रिपोर्ट पेश करते हुए ये सारी बातें कही हैं। उन्होंने रिपोर्ट में कहा, हम फौज की ट्रेनिंग को और आगे बढ़ाएंगे और उसकी जंग लड़ने की कैपेबिलिटी को पहले से बेहतर बनाएंगे, ताकि चीन की फौज जंग लड़ने और उसे जीतने में कारगर साबित हो सके। दरअसल दोस्तों, चीन के प्रेसिडेंट होने के चलते शी जिनपिंग देश के सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चीफ हैं। ये कमीशन 20 लाख की चीनी फौज का एक तरह से हाई कमांड है। शी जिनपिंग की तैयार करी गई वर्क रिपोर्ट 63 पेजेस की है और इस रिपोर्ट में शी जिनपिंग ने सेना के बारे में एक खास चैप्टर रखा है। इस चैप्टर का नाम है पीएलए के केंद्रीय टारगेट को हासिल करना और नेशनल डिफेंस फौज का और मॉडर्नाइजेशन करना। अब अहम बात यह कि चीन का यह फैला हुआ मिलिट्री प्लान भारत के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पूर्वी लद्दाख में दोनों देशों के बीच स्टैंड ऑफ अब भी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। जून 2020 में ईस्टर्न लद्दाख की गलवान घाटी में दोनों देशों की सेनाओं के बीच खूनी झड़प हुई थी, जिसके बाद दोनों मुल्कों के रिश्तों में गहरी दरार आ गई थी। अब दोनों देशों के बीच 16 राउंड तक चली बातचीत के बाद भी काफी मुद्दे सुलझ नहीं पाए हैं। खैर दोस्तों, जहां चीन अपनी फौज के मॉडर्नाइजेशन पर जोर दे रहा है, तो वहीं भारत में जमीन जिहाद का नया नफरती मुद्दा उछाला जा रहा है।
तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारी वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।